CBSE Worldz में आपका स्वागत है। तो हम पढ़ रहे थे class 7 Science का टेंथ चैप्टर, जिसका नाम है electric current and its effects. और इस चैप्टर की एक वीडियो अपलोड हो चुकी है, अगर आपने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से देख सकते हो। आज एक नया Topic स्टार्ट करेंगे, 10.2 heating effect of electric current. Electric current की वजह से हीटिंग भी होती है, तो ये कैसे होती है चलिए इसके बारे में जानते हैं। एक्टिविटी 10.2, इसके लिए आपको एक इलेक्ट्रिक सेल, एक बल्ब, एक स्विच और कनेक्टिंग वायर्स की जरूरत पड़ेगी। फिर इलेक्ट्रिक सर्किट बना लो जैसा कि आपको फिगर 10.9 में दिया हुआ है। यानी ऐसे एक सेल लगा लो, इधर एक बल्ब लगा लो, यहाँ पर एक स्विच लगा लो और वायर से इन तीनों को ऐसे कनेक्ट कर दो। अच्छा, स्विच अभी ऑफ रहेगी। अब ध्यान रहे, इस एक्टिविटी को आपको सिर्फ वन सेल का इस्तेमाल करके करना है, यानी बैटरी नहीं बनानी, 2 4 5 सेल नहीं लगाने, सिर्फ एक ही सेल का इस्तेमाल करके ये एक्टिविटी करनी है। Keep the switch in the off position. अभी स्विच को ऑफ रखो। क्या बल्ब जलेगा? भाई सिंपल सी बात है, स्विच ऑफ है तो बल्ब कैसे जलेगा? नहीं जलेगा। बल्ब को टच करो, टच कर लिया। अब जो है इलेक्ट्रिक स्विच को ऑन कर दो और बल्ब को जलने दो कुछ मिनट के लिए, ठीक है, 2 4 5 मिनट जलने दो। फिर से बल्ब को टच करो, क्या कोई डिफरेंस आपको फील हुआ? तो डिफरेंस फील होगा, क्या होगा अभी बात करेंगे। After moving the switch back to the off position, touch the bulb again. अब फिर से स्विच ऑफ कर दो, यानी पहले ऑफ था, फिर हमने ऑन किया, 4-5 मिनट तक हमने ऑन रखने रहने दिया, फिर हमने इसको ऑफ कर दिया। तो अब यहाँ टच किया था, ऑन था तब टच किया था, यानी 4-5 मिनट जल गया तब हमने टच किया था, फिर ऑफ करने के बाद फिर से हमने टच किया। तो क्या कोई डिफरेंस आपको समझ में आएगा? बिल्कुल आपको डिफरेंस समझ में आएगा। जब स्टार्टिंग में आपने बल्ब को टच किया होगा तो बल्ब एकदम नॉर्मल होगा, लेकिन जब 2-4-5 मिनट वो बल्ब ऑन था उसके बाद टच करोगे तो बल्ब आपको गर्म लगेगा। तो वो गर्म कैसे हुआ? जलने की वजह से, क्योंकि बल्ब के अंदर करंट जा रहा था, उस करंट की वजह से बल्ब धीरे धीरे गर्म होने लगा। 4-5 मिनट में वो ठीक ठाक गर्म हो गया, तो टच करोगे तो आपको गर्म फील होगा। स्टार्टिंग में ऑफ था, करंट नहीं जा रहा था, इसीलिए गर्म नहीं हुआ। इसी तरह से फिर से ऑफ कर दोगे तो वो धीरे धीरे करके ठंडा हो जाएगा और फिर से आपको नॉर्मल समझ में आएगा टच करोगे तो। तो यहाँ से ये समझ में आई कि electric current की वजह से हीटिंग होती है, चीज़ें गर्म होती हैं। अब चलिए एक और एक्टिविटी कर लेते हैं, एक्टिविटी 10.3। एक सर्किट आपको बनानी है जैसे कि आपको फिगर 10.10 में दिया हुआ है, ये नीचे दिया हुआ है। आपको 10 सेंटीमीटर लंबा पीस ऑफ nichrome wire लेना है और उसको नेल्स के बीच में टाई कर देना है। अब ये निक्रोम क्या है? देखो एक मटेरियल है जो दो चीज़ों से मिलके बना होता है, एक आपका निकिल हो गया, दूसरा क्रोमियम हो गया। तो निकिल का नी ले लिया, क्रोमियम का क्रोम ले लिया, बन गया निक्रोम। अब ये आपको नहीं याद रखना कैसे बना है, बस आपको जस्ट यही नाम याद रखना है कि हम क्या ले रहे हैं, एक nichrome wire ले रहे हैं। तो ये सर्किट हमारा है। देखो यहाँ पर हमने एक सेल लगा दिया, बैटरी ने बनाई, हमने एक सेल लगाया, यहाँ स्विच लगाई, अभी स्विच ऑफ है हमारी, और ये हमने ऐसे वायर से पूरा कनेक्शन कर दिया। यहाँ पर हमारा एक नेल है, इधर भी एक नेल हमने लगा लिया, इधर यहाँ कोई कार्डबोर्ड लगा सकते हो। बीच में ऐसा मटेरियल नहीं लगाना है जिसके थ्रू करंट फ्लो हो सके। लकड़ी कोई चीज़ ले सकते हो, थर्माकोल की ले सकते हो, ठीक है, इस तरह का मटेरियल में इस कील को लगा देना है।
अब यहाँ बीच में हम nichrome wire को इस तरह से लगा देंगे, इधर एक बांध देंगे, दूसरा कोना इधर बांध देंगे। तो अब सर्किट हमारा कंप्लीट हो गया, यानी अगर हम स्विच ऑन करेंगे तो करंट इसके अंदर से फ्लो होगा। अच्छा हाँ, ये जो nichrome wire है ये कंडक्ट करता है इलेक्ट्रिसिटी, यानी इसके थ्रू करंट पास होता है। अब आप कहोगे nichrome wire हमको मिलेगा कहाँ से? तो ये वायर आपको इलेक्ट्रिक रिपेयर शॉप वगैरह में मिल जाएगा, या फिर आपके यहाँ कोई पुराना खराब इलेक्ट्रिक हीटर हो तो उस हीटर के अंदर भी आपको जो गर्म होने वाला हिस्सा है, जब हीटर ऑन करते हो तो वो गर्म होता है ना, उसके अंदर से लाइट निकलती है, गर्म होता है। तो जो चीज़ आपकी गर्म होती है, तार जैसा होता है, वही आपका nichrome wire होता है। तो उसको भी निकाल सकते हो या दुकान में जाके खरीद सकते हो। दुकान में जाके मांग लेना कि भैया हमको थोड़ा सा nichrome wire दे दो। ना समझ पाए, वैसे समझ जाएंगे, ना समझ पाए तो कह देना जो हीटर आता है ना, हीटर की कॉइल दे दो या हीटर का एलिमेंट दे दो, तो कोई सस्ता वाला ले लेना, पचास साठ रुपए तक मिल जाना चाहिए। तो इस तरह सर्किट आपने बना लिया। ध्यान रहे अभी स्विच ऑफ है। अब वायर को टच करो, यानी nichrome wire को टच करो। वैसे तो हमने वायर यहाँ भी लगाया है जो हमारे कनेक्टिंग वायर है, लेकिन हम किसकी बात कर रहे हैं, nichrome wire की बात कर रहे हैं। तो nichrome wire को टच करो। Now switch on the current in the circuit by moving the switch to on position. अब करंट को ऑन करो। कैसे ऑन करोगे भाई? स्विच ऑन करोगे तो करंट ऑन हो जाएगा, यानी करंट फ्लो होने लगेगा। After a few second touch the wire. कुछ सेकंड के बाद वायर को टच करो। ध्यान रहे, do not hold it for long time. लंबे समय तक वायर को पकड़ के नहीं बैठ जाना कि चलो nichrome wire को पकड़ के बैठे रहते हैं। बस आपको टच करना है और हाथ हटा लेना है। टच करने के बाद, फील होने के बाद आपको करंट को जो है ऑफ कर देना है। जब ऑफ हो जाए फिर आप वायर को टच करो कुछ मिनट के बाद, ऑफ करने के कुछ मिनट के बाद फिर से टच करो। स्टार्टिंग में आपने टच किया था जब स्विच ऑफ थी, फिर जब स्विच ऑन हो गई, करंट फ्लो होने लगा, तब आपने टच किया, उसके बाद फिर से स्विच ऑफ कर दिया, फिर टच किया। तो यहाँ भी जैसे पिछली वाली एक्टिविटी में हमने पता किया था, उसी तरह से यहाँ भी आपको पता चलेगा कि जब स्विच ऑफ थी तो nichrome wire अपना नॉर्मल था, कुछ गर्म फील नहीं हुआ था। लेकिन कुछ सेकंड जब उसके अंदर से करंट फ्लो हुआ, कुछ सेकंड के लिए हमने स्विच ऑन रखा, तो वो nichrome wire गर्म हो जाएगा। अब ये बहुत तेज़ी से गर्म होता है और काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है, इसीलिए कहा गया कि आपको पकड़ के बैठे नहीं रहना उसको। बल्ब में तो इतना तेज़ नहीं गर्म होता, लेकिन ये अच्छा खासा गर्म हो जाएगा। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया है, do not keep the switch in the on position for long time, otherwise the cell may become weak very quickly. अब स्विच को काफ़ी देर तक ऑन नहीं रखना है ना, इसकी वजह से क्या होगा, आपका सेल वीक हो जाएगा, सेल बहुत तेज़ी से खत्म होने लगेगा। तो बस थोड़ी देर के लिए, जितनी देर का आपका काम है वो उतना काम करके उसके बाद हटा लेना है। अब ये एक्टिविटी ऐसी है कि आपको फील करना है, वरना मैं आपको करके दिखा देता। कोई लाइट निकलने वाली, जलने वाली चीज़ होती तो दिख भी जाती। अब यहाँ मैं टच करूंगा तो मुझे फील होगा, आपको तो पता चलेगा नहीं। इसीलिए अगर आपको इसको फील करना है तो खुद से इसको करना पड़ेगा, नहीं तो मैंने बता दिया कि कहानी क्या होगी। जब इसको स्विच ऑन करोगे, करंट इसके अंदर से फ्लो होने लगेगा, तो nichrome wire गर्म हो जाएगा। तो गर्म क्यों हुआ भाई? इसके अंदर से करंट फ्लो हुआ इसीलिए गर्म हो गया। तभी तो जब स्विच ऑन था तभी गर्म हुआ, तो ऑफ करने पे गर्म नहीं था। सिंपल सी बात है। तो दो एक्टिविटी से इतनी बात समझ में आ गई कि करंट की वजह से चीजें गर्म होती हैं। वहां बल्ब गर्म हुआ था, यहाँ nichrome wire गर्म हो गया।
The wire gets hot when an electric current pass through it. तो वायर गर्म हो जाता है जब उसके थ्रू करंट पास होता है। This is the heating effect of electric current. यही तो electric current का हीटिंग इफेक्ट है। Electric current की वजह से ही तो हीटिंग हुई। क्या आप ऐसे इलेक्ट्रिक अप्लायंस के बारे में सोच सकते हो जहां पर हीटिंग इफेक्ट electric current का यूज होता है? भाई ऐसी बहुत सारी चीजें हैं, हीटर हो गया, गीजर हो गया, घरों में जो ब्लोअर वगैरह होता है, पानी गर्म करने वाला जो इमर्जन रॉड वगैरह होता है, इलेक्ट्रिक आयरन हो गया जिसको हम प्रेस भी कहते हैं। यानी जितनी भी आपकी गर्म होने वाली चीजें हैं जो बिजली से चलती हैं, वहां पर हमको ये देखने को मिलेगा। भाई गर्म क्यों हो रहा था? इलेक्ट्रिसिटी की वजह से। ठीक है, तो ऐसी चीज़ों की आप लिस्ट बना सकते हो, नीचे दिया है वहां से भी कॉपी कर सकते हो, नहीं तो आप घर के अंदर ज़रा टहलो, घूमो फिरो और देखो कौन कौन सी ऐसी चीज़ है जिसका प्लग हम बोर्ड में लगा के उसको वहां से हीट निकलती है, वो गर्म होने वाली चीज़ है। आपने इलेक्ट्रिक रूम हीटर या फिर इलेक्ट्रिक हीटर जिस पे खाना बनता है वो देखा होगा, इस तरह से आपका ये हीटर होता है। अब तो खैर बहुत कम यूज़ हो गया है, पहले तो काफ़ी यूज़ होता था। हो सकता है आपके यहाँ हो ये वाला, हमारे यहाँ तो आज से शायद पंद्रह पंद्रह साल पहले इस्तेमाल होता था, यानी अब नहीं इस्तेमाल होता, वो पंद्रह साल पहले इस्तेमाल होता था। तो इसमें आप देखोगे इलेक्ट्रिक जो आपका ये हीटर होता है ना, खाना बनाने वाला हीटर, इसी की इमेज बनी हुई है। तो ऐसे यहाँ पर कॉइल ऑफ वायर लगा होता है, ऐसे स्प्रिंग जैसा कॉइल होती है, तो इसी के अंदर ये ऐसे लगी होती है, जो आपको चमकते हुए दिख रहा है ना, जलते हुए, यही कॉइल है। जब इसके अंदर से करंट फ्लो होता है तो ये गर्म होकर एकदम लाल हो जाता है, जलने लगता है, इसके अंदर से रोशनी निकलने लगती है, फिर इस पर खाना वगैरह बनाया जाता है। तो आपने इलेक्ट्रिक रूम हीटर या खाना बनाने वाला हीटर देखा होगा। इसके अंदर क्या होता है? इनके अंदर कॉइल ऑफ वायर होता है, ऐसे स्प्रिंग जैसा मुड़ा हुआ वायर होता है। ये जो कॉइल ऑफ वायर है इसको हम एलिमेंट कहते हैं। तो एलिमेंट क्या है? एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर जब करंट फ्लो होता है, जिसके अंदर हम करंट पास कराते हैं, तो वो गर्म हो जाता है और उसके अंदर से हीट और लाइट निकलने लगती है। आपने नोटिस किया होगा when these appliances are switched on after connecting to electric supply, their element become red hot and give out heat. तो आपने ये ऑब्जर्व किया होगा कि इन अप्लायंसेस को जो हम इलेक्ट्रिक सप्लाई से कनेक्ट करते हैं, बोर्ड में हमने इसका प्लग लगाया, स्विच ऑन कर दिया, तो थोड़ी देर में इनका जो एलिमेंट है वो गर्म होकर एकदम लाल हो जाता है और उसके अंदर से हीट निकलने लगती है। तो हीटर वगैरह आपके यहाँ होगा तो आप देखे ही होंगे। अब बूझो को इलेक्ट्रिक आयरन के अंदर एलिमेंट नहीं दिख रहा कि भैया कहाँ पर है एलिमेंट, कौन सी चीज़ गर्म होती है। तो पहेली ने बताया कि कुछ इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज जैसा कि आपका इमर्जन हीटर्स हो गया, ये इसको हम इमर्जन हीटर कहते हैं, यानी ये पानी के अंदर इमर्स रहता है, डूबा रहता है, तो पानी गर्म करने के लिए इस्तेमाल होता है। अब तो गीज़र वगैरह के लोग इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये भी काफ़ी है, हमारे यहाँ भी रखा हुआ है, खैर इसको यूज़ नहीं करते, पड़ा हुआ है। तो क्या करते हैं, इसको पानी के अंदर डाल देते हैं, फिर इसका ऊपर जो है प्लग लगा के स्विच ऑन कर देते हैं, तो ये जो है पूरा इसे गर्म हो जाता है। तो कभी कभी ये गर्म होकर एकदम लाल हो जाता है, तो इसकी गर्मी की वजह से पानी आपका गर्म हो जाता है। तो यहाँ पर जो एलिमेंट है वो इसके अंदर होता है, ये बाहर इसका एक कवर टाइप का लगा होता है। ये इस तरह का हीटर भी आता है, ये भी हमारे यहाँ काफ़ी पहले इस्तेमाल होता था। वो जो आपको मैंने इमेज दिखाई थी ना, जो आपके बुक में बनी है, वो तो करीब पंद्रह साल पहले इस्तेमाल करते थे, उसको सेरेमिक हीटर कहते थे। उसके बाद अपडेट हो गई, ये वाला आ गया, ये उससे थोड़ा अच्छा मॉडल था। इसमें भी ये देखो कॉइल जैसा लगा हुआ है, इसके अंदर इसका एलिमेंट लगा होता है, ये उसके ऊपर एक कवरिंग होती है, इस कवर को हटा दोगे तो अंदर आपको एलिमेंट होता है।
तो ये भी गर्म होकर लाल हो जाता है। इसको हम हॉट प्लेट कहते हैं। इस तरह की भी हॉट प्लेट आती है। यहाँ पर भी देखो ये प्लग लगा के स्विच ऑन कर दोगे तो इसके अंदर जो है इस प्लेट के नीचे एलिमेंट लगा होता है, वो गर्म होता है, जिसकी वजह से ये प्लेट गर्म हो जाती है। तो ये प्लेट टाइप का, इसीलिए हॉट प्लेट कहते हैं इसको। तो इस पर भी खाना वगैरह बनाया जाता है। ठीक है, तो बूझो का इलेक्ट्रिक आयरन के अंदर एलिमेंट दिखाई नहीं। तो पहली ने बताया कि जैसे इमर्जन हीटर हो गया, हॉट प्लेट्स हो गया, आयरन्स हो गई, गीजर हो गई, इलेक्ट्रिक केटल्स हो गई, हेयर ड्रायर्स हो गए, इनमें जो एलिमेंट है उसके अंदर होता है। क्या आपने किसी अप्लायंस का एलिमेंट देखा? तो देखा हो तो आप यस कर देना, नहीं देखा तो नो कर देना। तो ये देखो एलिमेंट ऑफ इलेक्ट्रिक आयरन, जो आपकी इलेक्ट्रिक आयरन होती है उसको हम प्रेस भी कहते हैं, उसके अंदर एलिमेंट कुछ इस तरह से रहता है। ये जो आप देख रहे हो, ये जिसको मैं ब्लू कलर से हाईलाइट कर रहा हूँ, ये पूरी जो इसको हम पत्ती कहते हैं आम लैंग्वेज के अंदर। अगर प्रेस वगैरह ख़राब हो जाए तो बनवाने जाओ तो कहेगा अरे इसकी पत्ती ख़राब हो गई है, अब भैया बदल दो पत्ती। तो ये एलिमेंट होता है। सिंपल से याद रखना, एलिमेंट में ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना। किसी भी इलेक्ट्रिक अप्लायंस के अंदर वो चीज़ जो गर्म होने में इस्तेमाल होती है, जहाँ से गर्मी निकलती है, जिसके अंदर करंट जाता है तो वो एकदम गर्म हो जाता है, उसी को एलिमेंट कहते हैं। अब जिस भी अप्लायंस के अंदर एलिमेंट लगा होगा वो हीटिंग देगा। तो जो भी गर्म होने वाली चीज़ होती है, जैसे गीजर हो गया, इलेक्ट्रिक केटल हो गया, हेयर ड्रायर हो गया, ये सब क्या है, यहाँ पर हीट का इस्तेमाल करते हैं हम। हीट निकलती है तो वो हीट कैसे निकलती है, उनके अंदर एलिमेंट लगा होता है, वही गर्म हो जाता है जब उसके अंदर करंट फ्लो होता है। Figure 10.12 glowing filament of an electric bulb. तो ये इलेक्ट्रिक बल्ब बना हुआ है, यहाँ पर आप ये देख सकते हो जो ग्लो कर रहा है, जहाँ से रोशनी निकल रही है, इसको हम फिलामेंट कहते हैं। करंट इधर नीचे से आके जब इस फिलामेंट के अंदर से पास होके जाता है तो ये फिलामेंट गर्म हो जाता है, गर्म होके ये इसके अंदर से रोशनी निकलने लगती है, इसीलिए इसको हम इनकैंडेसेंट कहते हैं। इनकैंडेसेंट का मतलब ऐसी चीज़ जिसके अंदर से जब करंट फ्लो होता है तो वो गर्म हो जाती है। उस गर्म होने की वजह से, यानी इतना ज़्यादा गर्म हो जाती है कि उसके अंदर से लाइट निकलने लगती है, रोशनी निकलने लगती है। तो उसके पीछे हमारा कॉन्सेप्ट यही होता है कि भैया इस चीज़ को इतना ज़्यादा गर्म कर दो कि गर्म हो गए एकदम ये लाल हो जाए, रोशनी निकलने लगे। तो यही आपके जो इलेक्ट्रिक बल्ब होता है उसके अंदर होता है। ये इस इमेज को देखो आप, यहाँ पर ये लोहा है, इसको भट्टी के अंदर गर्म किया गया है, काफ़ी ज़्यादा गर्म हो गया तो गर्म होकर ये लाल हो गया। अब यहाँ देख सकते हो रोशनी निकल रही है, इसके हाथ पे भी देखो लाइट पड़ रही है। वैसे तो लोहे के अंदर से कहाँ लाइट निकलती है, लेकिन लोहे को जो हम गर्म करते हैं जब काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है तो वो एकदम लाल हो जाता है और उसके अंदर से रोशनी निकलने लगती है। तो इसी कॉन्सेप्ट का यूज़ करके बल्ब बनाया गया कि ऐसी चीज़ हम लें कि उसके अंदर से जब करंट पास करें तो वो गर्म हो जाए और इतना गर्म हो जाए कि उसके अंदर से लाइट निकलने लगे। तो ऐसी जो चीज़ होती है उसको हम इनकैंडेसेंट कहते हैं। तो ये जो बल्ब इसकी इमेज बनी है ना, तो शॉर्ट में इलेक्ट्रिक बल्ब कह देते हैं, लेकिन वैसे ये क्या है, इनकैंडेसेंट इलेक्ट्रिक बल्ब है। तो आपका जो इनकैंडेसेंट इलेक्ट्रिक बल्ब होता है, ऊपर जो फिगर हमने देखी, इनका अक्सर इस्तेमाल लाइटनिंग के लिए होता है। भाई बल्ब क्यों लगाते हो, रोशनी के लिए लगाते हो ना। But they also give heat, लेकिन इनके अंदर से हीट भी निकलती है, क्योंकि हीट की वजह से ही लाइट निकल रही है, तो हीट तो निकलेगी। इसका मतलब क्या हुआ, it means that a part of electricity consumed is used in producing heat. इसका मतलब इलेक्ट्रिसिटी, देखो बिजली आ रही है, बल्ब के अंदर जा रही है, अब वो जो इलेक्ट्रिसिटी है, वो जो बिजली है, वो दो चीज में इस्तेमाल हो रही है, एक तो लाइट निकालने में, दूसरा हीट निकालने में। लेकिन हीट का तो हमको काम ही नहीं है, बल्ब से हमको कोई हाथ थोड़ी ना सेकना है, बल्ब से तो हमको रोशनी चाहिए भाई, हीट हमको नहीं चाहिए, लेकिन इलेक्ट्रिसिटी वहाँ इस्तेमाल हो रही है।
तो ये डिजायरेबल नहीं, यानी हम नहीं चाह रहे हैं कि हीट निकले, इसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी वेस्ट हो रही है। भाई जो चीज़ हम चाह ही नहीं रहे हैं वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी इस्तेमाल होगी तो हम वेस्ट ही ना कहेंगे। जैसे मान लो कमरे में कोई है नहीं और लाइट जल रही है, पंखा चल रहा है, तो कहोगे नहीं कि इलेक्ट्रिसिटी वेस्ट हो रही है, बर्बाद हो रही है। तो वही चीज़ यहाँ पर भी होगी, हीट हमको चाहिए नहीं, हमको सिर्फ लाइट चाहिए, लेकिन हीट में भी इलेक्ट्रिसिटी इस्तेमाल हो रही है। तो फिर सोचा गया कि अब क्या किया जाए, कुछ ऐसी चीज़ बनाई जाए जिसके अंदर ये हीट जो है ना निकले या कम से कम निकले, ज़्यादा से ज़्यादा रोशनी में ही इस्तेमाल हो। तो फिर बनाया गया आपका फ्लोरेसेंट ट्यूब लाइट्स। फ्लोरेसेंट का मतलब क्या है? देखो इसके अंदर ये होता है कि एक गैस होती है, उस गैस से जब करंट पास करते हैं हम तो ये रोशनी निकलने लगती है। यहाँ पर इसको गर्म नहीं किया जाता, हालांकि ये बहुत थोड़ा सा हल्का सा गर्म होता है, लेकिन मेन जो इलेक्ट्रिसिटी है वो लाइट में ही इस्तेमाल होती है। और जो आपका कॉम्पैक्ट फ्लोरेसेंट लैंप्स हो गए, जिसको शॉर्ट में हम सी एफ एल्स कहते हैं, ये भी पहले यूज़ होते थे, अभी भी हो सकता है लोग यूज़ करते हो, हमारे यहाँ तो अब यूज़ नहीं होता। तो बहुत पहले बल्ब यूज़ होता था, यानी मैंने तो वो भी टाइम देखी है जब सिर्फ बल्ब का ही इस्तेमाल होता था, यही इनकैंडेसेंट बल्ब वाला। फिर वो भी टाइम देखा जब सी एफ एल्स का यूज़ होता था, आज से सात आठ साल पहले सी एफ एल ही यूज़ करते थे हम लोग। लेकिन अब पिछले कुछ सालों से हम एल ई डी बल्ब का यूज़ करते हैं। तो सी एफ एल क्या है, वो जो इंकैंडेसेंट बल्ब है उससे तो बेहतर है, या जो आपकी फ्लोरेसेंट ट्यूबलाइट है उससे तो बेहतर ही है। Are better electricity efficient lighting source. Electricity efficient है यानी इससे बिजली बचती है, यानी उतनी ही बिजली अगर आप बल्ब को दोगे तो रोशनी कम मिलेगी, उतनी ही बिजली आप ये फ्लोरेसेंट ट्यूबलाइट्स या सी एफ एल को दोगे तो रोशनी ज़्यादा निकलेगी। इसका मतलब कम इलेक्ट्रिसिटी में हमको ज़्यादा फायदा हो रहा है। अब आज के टाइम में क्या यूज़ होता है, लाइट एमिटिंग डायोड, इसको हम शॉर्ट में एल ई डी कहते हैं। L E D bulb, L E D tubelight, इसका बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है। ये क्या है, ये और कम बिजली इस्तेमाल करती है। For producing a given intensity of light, LED bulbs consume less electricity as compared to incandescent bulbs of fluorescent tube और C F Ls. अब अगर हमको जितनी रोशनी चाहिए उतनी रोशनी हासिल करने के लिए अगर हम एल ई डी बल्ब लगाएंगे तो वो बिजली कम इस्तेमाल करेगा, वहीं हम इनकैंडेसेंट बल्ब या सी एफ एल लगाएंगे तो वो इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा इस्तेमाल करेगा। यानी उतनी ही रोशनी वाला एल ई डी बल्ब लगा लो और उतनी ही रोशनी वाला सी एफ एल लगा लो, तो एल ई डी बल्ब कम बिजली इस्तेमाल करेगा, सी एफ एल ज़्यादा इस्तेमाल करेगा, और सबसे ज़्यादा तो इंकैंडेसेंट बल्ब इस्तेमाल करेगा, तो भर भर के इलेक्ट्रिसिटी इस्तेमाल करेगा क्योंकि हीट में भी इस्तेमाल हो रहा है। तो एल ई डी बल्ब क्या है, वो ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी एफिशिएंट है, इसीलिए इनको प्रेफर किया जाता है। आज के टाइम एल ई डी ही ज़्यादातर यूज़ होती है। अब ये एडवाइस किया जाता है कि जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज हैं, जो गैजेट्स हैं, वो आपको वही वाले इस्तेमाल करने हो जो इलेक्ट्रिसिटी एफिशिएंट हो, यानी वो बिजली के इस्तेमाल कम से कम करते हो। ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड जो कि नई दिल्ली के अंदर है, assign a standard mark on the product. ये एक निशान लगाता है प्रोडक्ट में, जिसको हम I S I mark कहते हैं। इस तरह का निशान होता है, आपने देखा होगा प्रोडक्ट पे, कभी ध्यान देना अगर ना देखा हो तो, उसको हम I S I mark कहते हैं। Which is an assurance of conformity to the specifications given on the product. अच्छा, प्रोडक्ट बहुत सारी चीज़ें लिखी होती है, इतना बिजली लेगा, ये ये कहानी लिखी होती है, इतना रोशनी लेगी।
तो कोई प्रोडक्ट होता है उसके बारे में जो चीज़ें लिखी होती हैं, ऐसे तो कंपनी कुछ भी लिख दे अपने तरफ से। तो ये जो आईएसआई मार्क है ना, ये तब लगाया जाता है जब इसको चेक किया जाता है, हाँ जो बातें लिखी हैं प्रोडक्ट पे वो सारी बातें सही है कि नहीं, ऐसी चीज़ इसके अंदर है कि नहीं है। जैसे मान लो आपने मोबाइल लिया, मोबाइल पे लिख दिया कि 50 मेगापिक्सल कैमरा है, अब हकीकत में उसके अंदर 13 मेगापिक्सल लगा हुआ है, तो आप कहोगे यार तो फंस गए। तो आईएसआई मार्क क्या करता है, अगर आईएसआई मार्क लगाओ इसका मतलब हाँ जो बात इसमें लिखी गई है उसको टेस्ट किया गया है, वेरीफाई किया गया है, आप भरोसा कर सकते हो। इसीलिए कहा जाता है कि उसी प्रोडक्ट को लो जिस पे आईएसआई मार्क लगा हो। अब ये बात आप नोट करने की है कि फ्लोरेसेंट ट्यूब से और जो आपके सी एफ एल्स हैं ये मरकरी वेपर कंटेन करते हैं। जैसे मैंने बताया ना कि इसके अंदर गैस होती है, तो मरकरी, मरकरी एक चीज़ है जो कि आपके थर्मोमीटर के अंदर भी होती है, डिजिटल वाले थर्मोमीटर नहीं, जो नॉर्मल वाला जो आपको पुराना आता था थर्मोमीटर, उसके अंदर भी पतली सी जो लाइन बनती है वो मरकरी की ही होती है। तो यहाँ मरकरी का वेपर इसके अंदर भरा होता है और ये जो मरकरी है टॉक्सिक होती है नेचर में, जहरीली होती है। देयरफॉर डैमेज फ्लोरेसेंट ट्यूब्स और C F L need to be disposed of safely. इसीलिए अगर आपका जो ट्यूबलाइट है या सी एफ एल जो ख़राब हो गया है उसको कहीं फेंकना है तो बहुत ध्यान से कि कहाँ फेंक रहे हो, ऐसा ना हो कि कोई एनिमल वगैरह उसको खाने लगे और उसकी डेथ हो जाए। अब हो सकता है आपके मन में एक सवाल आया हो कि हमने nichrome wire का क्यों यूज़ किया था, ऐसा क्या खास बात है उस निक्रोम के अंदर कि उससे हम एलिमेंट वगैरह बना रहे हैं। तो अब इसके बारे में थोड़ा सा हम जानते हैं। The amount of heat produced in a wire depends on its material, length and thickness. तो कोई भी वायर हमारे पास है, उस वायर के अंदर हमने करंट फ्लो कराया तो हमने देखा था कि करंट फ्लो होता है तो उसके अंदर से हीटिंग इफेक्ट हमको देखने को मिलता है। nichrome wire का हमने यूज़ किया था कि उसके थ्रू जब करंट फ्लो हुआ था तो वो गर्म हो गया था। तो जो वायर है वो कितना हीट प्रोड्यूस होगा, यानी वो कितना गर्म होगा, ये डिपेंड करेगा एक तो उसके मटेरियल पे कि वो वायर किस मटेरियल से बनाया गया है, कॉपर से बनाया गया है, एल्यूमिनियम से बनाया गया है, निक्रोम से बनाया गया है, इसके अलावा और भी बहुत सारे मटेरियल हैं जिनसे वायर बनाया जा सकता है। तो किससे बनाया गया है? कुछ मटेरियल ऐसे होते हैं कि उनसे अगर वायर बनाओगे और फिर करंट उसके अंदर फ्लो हुआ तो हीट ज़्यादा निकलेगी। कुछ ऐसे मटेरियल होते हैं उनसे वायर बनाया तो उसके अंदर से हीट कम निकलेगी। अच्छा, ये फ़र्क क्यों होता है, इसको मैं आपको एक ट्रिक से समझाता हूँ। उससे पहले एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ। आपने सुना होगा कि आदमी गुस्से में लाल हो जाता है, जब बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है तो उसका चेहरा लाल होने लगता है। आम कहावत में हम कहते हैं कि गुस्से से लाल हो गया। तो ये चीज़ याद रखना कि जब किसी को गुस्सा आएगा तो वो गुस्से से लाल हो जाएगा। ये इमेज देख लो, इसको माइंड में ले आना। देखो ये गुस्से में है एकदम, गुस्से से इसका चेहरा लाल हो गया है। तो अब ये पॉइंट याद रखना कि जहां पर भी करंट को फ्लो होने में प्रॉब्लम आएगी, भाई करंट फ्लो करता रहता है, घूमता रहता है, तो करंट को फ्लो होने में प्रॉब्लम आएगी तो वो गुस्सा आ जाएगा और गुस्सा होकर एकदम लाल हो जाएगा, गर्म हो जाएगा, उसके अंदर से हीट और लाइट निकलने लगेगी। यानी करंट का फ्लो होना जितना ही मुश्किल होगा उतना ही ज़्यादा वायर को गुस्सा आएगा कि यार करंट फ्लो नहीं हो पा रहा है, और गुस्से से वो लाल हो जाएगा, उसके अंदर से हीट और लाइट निकालने लगेगी। अब गुस्सा आएगा कैसे? चलो मटेरियल की बात कर रहे थे ना हम, इसको समझते हैं ट्रिक से। ये रोड देखो कितनी अच्छी है ना, इस पे अगर आपको साइकिल या बाइक चलाना हो तो कितना अच्छा होगा। इस पे चलाने में आपको गुस्सा आएगा? बिल्कुल नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि आपकी जो गाड़ी है वो मस्त आराम से चली जा रही है, गाड़ी चलाने में इसमें प्रॉब्लम नहीं आ रही इस रोड पे, इसीलिए आपको गुस्सा नहीं आएगा। अब इस रोड का हाल देख लो, जिसके दर्शन हम अक्सर करते ही रहते हैं कि गड्ढे हैं, गड्ढों में पानी है। अब ऐसी रोड पे अगर आपको गाड़ी चलाना हो तो आपको गुस्सा आएगा। क्यों गुस्सा आएगा? क्योंकि गाड़ी आपको चलाने में प्रॉब्लम आ रही है, गड्ढे आ रहे हैं, गड्ढे से बचाओ या गड्ढे में चली जा रही है। तो दोनों ही हमारी रोड है, लेकिन एक अच्छी रोड है उसमें गाड़ी आसानी से जा रही है, इसीलिए हमको गुस्सा नहीं आ रहा है। वहीं दूसरी रोड जो ये वाली है, इससे हमारी गाड़ी आसानी से नहीं चल पा रही है इस पर, इसलिए हमको गुस्सा आ जाएगा। ठीक इसी तरीके से वायर के मटेरियल की बात होती है। कुछ मटेरियल ऐसे होते हैं जिनके थ्रू करंट आसानी से पास हो जाता है, वो गुस्सा नहीं करते, वो ज़्यादा गर्म नहीं होते, और जब ज़्यादा गर्म नहीं होंगे तो उनके अंदर से लाइट नहीं निकलेगी, क्योंकि लाइट तभी निकलती है जब बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है कोई चीज़। वहीं कुछ मटेरियल ऐसे होते हैं जिनके थ्रू करंट आसानी से फ्लो नहीं कर पाता, करंट को फ्लो करने में बड़ी दिक्कत आती है। अब करंट मुश्किल से फ्लो होगा तो वायर गुस्सा आ जाएगा कि यार करंट नहीं फ्लो हो पा रहा है। तो जितना ज़्यादा मुश्किल होगा करंट का फ्लो होना, उतना ही ज़्यादा वायर को गुस्सा आएगा और वो उतना ही ज़्यादा हीट हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। ठीक है, तो पहला पॉइंट समझ गया मटेरियल वाला, कि अलग-अलग तरीके के मटेरियल से वायर बनाए जाते हैं। कुछ मटेरियल से करंट आसानी से फ्लो हो जाता है, कुछ से मुश्किल हो जाता है। अलग-अलग मटेरियल का अलग-अलग अपना लेवल है। दूसरा है लेंथ, वायर की लेंथ कितनी है, इसको भी आप ट्रिक्स ऐसे समझ सकते हो कि जैसे मान लो कोई छोटा सा रास्ता है, ज़्यादा दूर आपको नहीं जाना है तो ठीक है, आराम से पहुंच गए। अगर कोई रास्ता बहुत ही लंबा है, बहुत दूर तक चले जा रहे हो, चले जा रहे हो, एकदम खत्म ही नहीं हो रहा, अरे कहाँ जाना है भैया, जहाँ जाना है वो मंजिल कब आएगी हमारी। तो अगर रास्ता लंबा होता है तो भी आपको गुस्सा आ जाता है कि यार इतनी दूर हमको पैदल चलना पड़ा या साइकिल चला के जाना पड़ा, तो उससे गुस्सा आएगा कि नहीं। तो इसी तरीके से वायर की जो लेंथ है अगर ज़्यादा होगी तो उसमें से हीट भी ज़्यादा निकलेगी। फिर तीसरी बात है थिकनेस, जो वायर आपने लिया है वो कितना मोटा या पतला है उस पर डिपेंड करेगा उसके अंदर से हीट कितना निकलेगी। अब इसको भी ट्रिक से समझ लो, जैसे मान लो कोई रास्ता है, भले ही बहुत अच्छा है लेकिन पतला सा रास्ता है। अब पतला सा रास्ता है, अगर थोड़ी सी भी गाड़ी आ गई, भीड़ भाड़ हो गई तो जाम लग जाएगा। अब उस जाम की वजह से आपको फिर से गुस्सा आ जाएगा कि यार बताओ इतनी अच्छी रोड है, सोचा था भगा के एकदम मस्त चलाएंगे, लेकिन इतनी पतली बना दिया है कि यहाँ पर जाम लग गया है, चल ही नहीं पा रही गाड़ी, धीरे धीरे चलाना पड़ रहा है, गुस्सा आ जाएगा कि नहीं। इसका मतलब वायर जितना ही थिन होगा, पतला होगा, उतना ही ज़्यादा उसके अंदर से हीट प्रोड्यूस होगी। ये तो मैंने थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा बता दिया कि किस तरह से डिपेंड करेगी, आपको इतना नहीं समझना, आपको बस इतना याद रखना है कि जो वायर है उसके अंदर से हीट कितना प्रोड्यूस होगी, ये मटेरियल, लेंथ और थिकनेस पे डिपेंड होगी। कौन सा मटेरियल, लेंथ कम ज़्यादा, थिकनेस कम ज़्यादा से क्या फ़र्क पड़ेगा, ये आपको नहीं पढ़ाएगा, ये जस्ट मैंने आपको एक्स्ट्रा बता दिया।
ताकि आपको थोड़ी नॉलेज में रहे, क्योंकि एकदम अगर मैं ना बताता तो फिर आप सोचते कि यार थिकनेस पे कैसे डिपेंड करेगा, लेंथ पे कैसे डिपेंड करेगा। तो जस्ट आपके इंटरेस्ट के लिए मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा चीज़ें बता दी हैं। तो जैसी हमारी रिक्वायरमेंट होती है, अलग-अलग तरीके के रिक्वायरमेंट के लिए अलग-अलग मटीरियल से हम वायर बनाते हैं, अलग-अलग लेंथ और अलग-अलग थिकनेस के वायर बनाए जाते हैं। यानी हमको वायर किस काम के लिए यूज़ करना है, जैसा काम होगा उसी हिसाब से मटीरियल, उसी हिसाब से उसकी लेंथ, उसी हिसाब से उसकी थिकनेस को हम चूज़ करेंगे। जैसे वो वायर जो इलेक्ट्रिक सर्किट के बनाने में यूज़ होता है वो आमतौर से गर्म नहीं होता, क्योंकि भैया हमसे उससे सिर्फ करंट फ्लो कराना है। घर में आपके जो वायरिंग वगैरह होती है या आपके जो अप्लायंसेज है उसके अंदर जो वायर होता है, मोबाइल का चार्जर हो गया, फ्रिज को कनेक्ट करने का जो वायर हो गया, इस तरह से बहुत सारे वायर्स होते हैं। तो उनका मकसद उनको हीट करना नहीं है कि वो गर्म हो, तो भाई हम ऐसे मटेरियल से नहीं बनाएंगे। उनके थ्रू तो हमको सिर्फ करंट फ्लो कराना है कि भैया करंट इसके अंदर पहुंच जाए, इधर से उधर पहुंच जाए, हमको उसको गर्म नहीं करना। तो वो आमतौर से गर्म नहीं होते, क्योंकि हम ऐसे मटेरियल से बनाते हैं जिससे करंट आसानी से फ्लो हो सके। आमतौर से जो वायर वगैरह बनाए जाते हैं वो कॉपर के बनाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि कॉपर से आसानी से करंट फ्लो हो जाता है, आसानी से फ्लो हो जाएगा तो वायर को गुस्सा नहीं आएगा, वो गर्म नहीं होगा। वहीं दूसरी तरफ जो एलिमेंट होता है कुछ इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस का, वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, इतना कि वो दिखने लगता है कि हाँ ये गर्म हो गया, गर्म होकर लाल हो गया। The filament of an electric bulb gets heated to such a high temperature that it starts glowing. Electric bulb का जो फिलामेंट है उसके थ्रू जब करंट फ्लो होता है तो वो इतना ज़्यादा गर्म हो जाता है कि वो ग्लो करने लगता है, उसके अंदर से रोशनी निकलने लगती है। क्यों? क्योंकि जो फिलामेंट है वो हम ऐसे मटेरियल से बनाते हैं जिसके थ्रू करंट आसानी से फ्लो ना हो सके। जब मुश्किल आएगी फ्लो होने में तो वायर को जो है वो गुस्सा आ जाएगा, वो गर्म हो जाएगा और उसके अंदर से लाइट निकलने लगेगी। और हमको यही तो चाहिए। जब हमको सिर्फ करंट फ्लो कराना था, हीटिंग नहीं करनी थी, तो हमने दूसरा तरीके के मटेरियल से वायर बना लिया। इसीलिए जो हमने nichrome wire लिया था, क्यों लिया था भाई? नॉर्मल वायर भी तो ले सकते थे, कॉपर वाला वायर ले सकते थे, लेकिन कॉपर से तो आसानी से करंट फ्लो हो जाएगा, वो तो गर्म ही नहीं होगा, मतलब गर्म होगा बहुत थोड़ा सा गर्म होता है। वहीं nichrome wire, इसके थ्रू आसानी से करंट फ्लो नहीं होगा, जिसकी वजह से वो गर्म हो जाएगा। अगर उसको डायरेक्ट मेन सप्लाई से कनेक्ट कर दो तो गर्म होकर वो लाल हो जाता है। हालांकि आपको वो एक्सपेरिमेंट नहीं करना है, लेकिन अगर आप देखना चाहो तो यूट्यूब पे वीडियोस पड़ी है, nichrome wire हीटिंग इस तरह से करके सर्च कर लोगे तो आपको मिल जाएगा। वो गर्म होकर एकदम लाल हो जाता है। तो हमको हीट करना था, इसीलिए हमने निक्रोम मटेरियल का यूज़ किया। अगर ज़्यादा करंट पास किया गया वायर से तो वायर गर्म हो जाएगा, यहाँ तक कि गर्म होके वो मेल्ट कर जाएगा और ब्रेक कर जाएगा, पिघल जाएगा और पिघल के टूट जाएगा। लेकिन क्या ये पॉसिबल है कि वायर मेल्ट कर जाए और ब्रेक कर जाए? भाई वायर तो बड़ा मजबूत होता है, कॉपर का वायर ले लो, भले पतला ले लो, तोड़ नहीं सकते आप, बड़ा मुश्किल से टूटेगा आपसे। अगर पतला होगा तभी टूटेगा, थोड़ा सा भी मोटा होगा तो आप उसको तोड़ नहीं सकते, इतना मजबूत होता है। तो सवाल यह है क्या ये वायर मेल्ट कर सकता है, पिघल सकता है और ब्रेक कर सकता है? चलिए इसको हम चेक करते हैं।
तो उसके लिए हमको एक्टिविटी करना पड़ेगा, एक्टिविटी 10.4। आपको एक सर्किट बनाना है जैसे कि आपको एक्टिविटी 10.3 में दिया था, उसी तरह से फिर बना लो। ये देखो एक्टिविटी 10.3 हमने की थी, इसके अंदर जैसे सर्किट बनाया था हमने, यहाँ पर सेल लगा लिया, यहाँ पर स्विच लगा दिया, कनेक्टिंग वायर है, ये नेल है दो ठो, इस तरह से बना लिया था। यहाँ बीच में अगर आपको याद हो तो हमने nichrome wire लगाया था। nichrome wire से करंट मुश्किल से पास होता है, मुश्किल से फ्लो होगा तो गुस्से में गर्म हो जाएगा। अब सेल में इतनी पावर नहीं होती इसलिए वो ज़्यादा गर्म होगा नहीं, वरना आपको एकदम गर्म हो गए लाल दिखने लगे। तो हाँ, इस वाली एक्टिविटी हमको क्या करना है, बस इस nichrome wire की जगह हम दूसरी कोई चीज़ लगाएंगे। क्या चीज़ है चलिए देखते हैं। तो पहले तो हम सेल को रिप्लेस करेंगे बैटरी से ऑफ 4 सेल्स, यानी 10.3 वाली एक्टिविटी के अंदर हमने एक सेल यूज़ किया था। अब यहाँ पर 4 सेल यूज़ करेंगे तो 4 सेल को हम कनेक्ट करेंगे तो वो बैटरी बन जाएगी। इसके अलावा nichrome wire की जगह हम क्या करेंगे, tie a thin strand of steel wool, steel wool का एक पतला सा धागा लेंगे, उसको लगा देंगे nichrome wire की जगह। अब आप कहोगे स्टील वूल क्या है, इसे तो आपने देखा ही होगा, इसको क्या कहते हैं, मंजना कहते हैं ना शायद, जिससे बर्तन साफ करते हैं। तो देखो ये इस तरह से आपको दिख रहा है, स्प्रिंग जैसा ये पूरा लपटा हुआ है। तो इसी का एक टुकड़ा निकाल के थोड़ा सा तोड़ लेना है, छोटा सा टुकड़ा, या इस तरह से भी आता है। पहले के टाइम में हमारे यहाँ अगर अपने घर की बात करूँ तो ये इस तरह से रोल बहुत पहले आता था। तो इसका जो स्ट्रैंड होता है ना, इसका जो धागा होता है ये बहुत पतला होता है। तो ये मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं तो ये वाले से भी काम चल जाएगा। ये थोड़ा मोटा होता है, तो दोनों में से कोई भी मिल जाए उसको छोटा सा एक टुकड़ा आपको ले लेना है। तो ये जो स्टील वूल है ये आमतौर से बर्तन साफ करने में इस्तेमाल होता है और एक ग्रोसरी शॉप पे आसानी से मिल जाएगा। अगर पंखा वगैरह कमरे में चल रहा है तो उसको बंद कर दो, क्योंकि बड़ा हल्का होता है, उड़ जाएगा तो आप ढूंढ ही नहीं पाओगे। अब करंट को पास कराओ सर्किट से थोड़े टाइम के लिए और ऑब्जर्व करो स्टील वूल का जो स्टैंड है, जो धागा है, सावधानी से नोट करो क्या होता है। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, 3 सेल का ही इस्तेमाल करूँगा, क्योंकि अभी मेरे पास 3 ही सेल अवेलेबल है, 3 से भी हो जाएगा, ठीक है।
ये जो मेरे हाथ में आप देख रहे हो ये आपका स्टील वूल है, बहुत पतला सा होता है ये, तो इसको आपको लेना है। तो ये देखो मैंने तीन सेल की बैटरी बना ली है। कनेक्शन वही सिंपल है जैसा आपने सीखा है, एक सेल का पॉजिटिव दूसरे का निगेटिव कनेक्ट कर दिया, इसका पॉजिटिव और इसका निगेटिव कनेक्ट कर दिया, तीनों मिलाकर हमारी एक बैटरी बन गई। इधर देख सकते हो स्टील वूल है जिसको मैंने दो वायर से इधर कनेक्ट कर दिया है। अब वायर का एक टर्मिनल इस बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट हो जाएगा, दूसरा निगेटिव से कनेक्ट हो जाएगा। तो चलिए कनेक्शन करते हैं।
अब इसको मैंने काफ़ी देर तक कनेक्ट रखा। जो स्टील वूल था वो गर्म तो हो रहा था, लेकिन इतना गर्म नहीं हो रहा था कि वो गर्म होके बिल्कुल मेल्ट कर जाए, टूट जाए। तो फिर मुझे लगा कि मैंने थोड़ा लंबा ले लिया, इसको थोड़ा छोटा लेना चाहिए, तो इसको मैंने कट कर दिया, छोटे साइज़ का ले लिया। तो अब देख सकते हो ये एक छोटा सा मैंने टुकड़ा ले लिया है, और ये सब कटिंग सेटिंग करने में थोड़ा रात भी हो गई, इसीलिए अंधेरा भी है। अब मैं इसको टच कराता हूँ, ये देखना, ये देखो एकदम गर्म हो गया, गर्म होके लाल हो गया। अभी हीट होता जाएगा होता जाएगा, एक टाइम आएगा ये ये देखो अब ये अच्छे से जल गया और ये ब्रेक हो गया, पिघल के टूट गया।
ये देख सकते हो जल के इसका कनेक्शन टूट चुका है। ये वाला हिस्सा जो देख रहे हो यहाँ पर पड़ा हुआ है, इसी से ये जुड़ा हुआ था। अगर मैं फिर इसको टच कराऊँ देखो तो फिर इस तरह से ये जल जाएगा। ये देखो जल के ये भी टूट गया।
ठीक है, तो आपने देखा कि जो स्टील वूल था वो हीट होते होते, गर्म होते होते, पहले गर्म होकर एकदम लाल हुआ, उसके बाद वो मेल्ट कर गया, पिघल गया और टूट गया। Does the strand of steel wool melt and break? तो यस, हमने देखा कि वो पिघल के टूट गया। तो कुछ ऐसे वायर भी होते हैं जो स्पेशल मटेरियल के बने होते हैं। ये क्या करते हैं, बहुत जल्दी मेल्ट कर जाते हैं, पिघल जाते हैं और टूट जाते हैं। अगर ज़्यादा Electric Current पास किया गया उनके थ्रू, तो अगर एक सेल कनेक्ट करके हम करंट पास कराते हैं तो आसानी से पास हो जाता, लेकिन हमने तीन कनेक्ट कर दिया और यहाँ तो चार कहा था, चार करते तो और जल्दी से वो जल जाता। तब तो हमने जो पहले स्टार्टिंग में लंबा वाला लिया था वो भी हो सकता है लाल हो जाता। तो ये जो वायर होते हैं इनका इस्तेमाल हम इलेक्ट्रिक फ्यूजेस बनाने में करते हैं। अब आप कहोगे ये electric fuse क्या है, तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। फिगर 10.14 में आपको दिया है, ये ऊपर देख सकते हो, ये हमारा है फ्यूज इन बिल्डिंग्स। बिल्डिंग वगैरह के अंदर ये फ्यूज लगाया जाता है। अब मैं इसको थोड़ा दूसरी इमेज से दिखाता हूँ, वहाँ ज़्यादा आपको क्लियर अच्छे समझ में आएगा। अब होता यह है कि ना जो मेन हमारा करंट की सप्लाई आ रही बिजली घर से, वो आकर यहाँ पर ऐसे कनेक्ट होता है, फिर एक वायर यहाँ से निकल के हमारे घर में कनेक्शन होता है। यहाँ आप देख सकते हो बीच में ही हिस्सा खाली है, इसका मतलब सर्किट कंप्लीट नहीं है, करंट फ्लो होगा ही नहीं, आपके घर में लाइट ही नहीं आएगी। अब इस फ्यूज का दूसरा पार्ट देखो, हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक वायर ऐसे कनेक्ट कर देते हैं, ये वायर ऐसे आते हुए यहाँ से इधर कनेक्ट हो जाता है। अब इसको उठाकर इसी में हम फिक्स कर देते हैं। ये जो प्लेट बाहर निकली है ना, यही आकर यहाँ लग जाती है। ये देखो इस तरह से इसको उठा के हमने इसके अंदर फिक्स कर दिया। तो जब फिक्स कर दोगे तो क्या होगा, करंट जो है वायर से होते हुए इधर से, और यहाँ से ये फिक्स है तो इसके थ्रू करंट होते हुए इधर से, और ये यहाँ पर टच है तो ये वायर से हो निकल जाएगा। अब सारा खेल ये बीच में जो वायर हमारा लगा है उसका होता है। ये ऐसे मटेरियल का होता है कि अगर इसमें से ज़्यादा करंट फ्लो हो तो ये जल जाए, मेल्ट कर जाए और टूट जाए और सर्किट ब्रेक हो जाए। इस इमेज में देख सकते हो यहाँ पर ऐसे नट लगा होता है, यहाँ से एक पतला सा वायर कनेक्ट रहता है, ये इधर आके ये इस साइड जुड़ा रहता है, यहाँ भी पीछे साइड में इधर नट लगा होता है। फिर जब इसको इसके अंदर फिट कर देते हैं तो पूरा सर्किट कंप्लीट हो जाता है। वायर से करंट आया, फिर ये इसमें गया, इस वायर से होते हुए यहाँ से घर के अंदर पहुँच गया। तो ये जो बीच में आप वायर देख रहे हो इसका काम यही है, क्योंकि ये पतला होता है और ऐसे मटेरियल का होता है जो जल्दी से ब्रेक कर जाए, टूट जाए, तो जितना करंट हमको चाहिए अगर उतना आ रहा है तब तो ठीक है, अगर ज़रूरत से ज़्यादा करंट आ गया तो यही से ये ब्रेक हो जाएगा, टूट जाएगा। तो कुछ खास तरीके के मटेरियल से वायर बनाए जाते हैं जो कि फ्यूजेस के अंदर इस्तेमाल होते हैं। तो सारी ही जो बिल्डिंग होती है, हमारा घर हो गया, नॉर्मल कोई भी बिल्डिंग हो गई, वहां पर फ्यूजेस को इंसर्ट किया जाता है सारे इलेक्ट्रिकल सर्किट्स के अंदर। तो इस फ्यूज के अंदर क्या होता है, there is a maximum limit on the current which can safely flow through a circuit. तो किसी सर्किट के अंदर करंट कितना फ्लो हो सकता है उसकी एक मैक्सिमम लिमिट होती है कि भैया इससे ज़्यादा होगा तो सर्किट जल जाएगा। अगर किसी हादसे की वजह से जो करंट है वो सेफ लिमिट से एक्सीड कर जाता है, यानी जितना करंट फ्लो होना चाहिए उससे ज़्यादा करंट आ गया, तब क्या होगा, the wires may become over heated, तो वायर क्या होंगे, ज़्यादा हीट हो जाएंगे, एंड मे कॉज फायर, और वो आग पकड़ लेंगे, तार जल जाएगा। लेकिन अगर प्रॉपर फ्यूज होगा सर्किट के अंदर तो क्या होगा, it will blow off and break the circuit, तो ये फ्यूज जल जाएगा और सर्किट को ब्रेक कर देगा। इस तरह से पूरा सर्किट नहीं जलेगा। कहने का मतलब ये है कि जैसे हमने एक सर्किट लगाया, इसके अंदर यहाँ पर सेल लगा दिया, यहाँ पर बल्ब लगा दिया। अब अगर किसी वजह से ज़्यादा करंट फ्लो हो गया तो ज़्यादा करंट की वजह से ये जो हमारा वायर है जिसके थ्रू करंट फ्लो हो रहा है ये जल सकता है। बल्ब में ज़्यादा करंट चला गया तो बल्ब जल जाएगा, पता लगा उड़ गया, फ्यूज़ हो गया। इससे बचने के लिए हम क्या करते हैं, फ्यूज़ लगा देते हैं। जैसे मान लो हमने यहाँ पर एक फ्यूज़ लगा दिया। अब फ्यूज़ क्या करेगा, फ्यूज़ के अंदर जो वायर यूज़ करते हैं वो बड़ा हल्का सा होता है, इतना कि जितना करंट फ्लो करना चाहिए उतना फ्लो हो। अगर जो हमने एक लिमिट सेट की है कि हाँ भाई इससे ज़्यादा ना होना चाहिए, उससे ज़्यादा होता है तो सबसे पहले यही वायर टूट जाए, जल जाए और ये यहाँ से टूट जाए तो टूट जाएगा, सर्किट ओपन हो जाएगा और करंट फ्लो होना बंद हो जाएगा। तो फ्यूज़ का काम यही है ताकि हमारे डिवाइसेस बचे रहें। आपके घर में भी फ्यूज़ लगा होगा, दूर से देख लेना, टच वच ना करना। अब घरों के अंदर अक्सर जो है फ्यूज़ का जो है उड़ जाता है, तो मुझे तो नॉलेज है, मैं तो अपना खुद से ही बना लेता हूँ, वरना लोग को इलेक्ट्रीशियन बुलाना पड़ता है कि भैया देखो क्या हो रहा है, फ्यूज़ बना दो। तो आप लोग को ट्राई नहीं करना, मैंने तो इंजीनियरिंग की काफ़ी चीज़ें पढ़ी हैं तो मुझे नॉलेज है, इसलिए मैं बना लेता हूँ। तो एक दिन ऐसा ही हुआ कि रात में लाइट चली गई और लाइट फिर आई नहीं रही थी, पता चला फिर सारे जगह लाइट है, हमारे यहाँ लाइट नहीं है। तो मैंने फ्यूज़ निकाला कि देखें हो सकता है फ्यूज़ ब्रेक कर गया हो, तो देखा तो वो वायर टूटा हुआ था। क्यों टूट गया था? ज़्यादा करंट आ गया होगा, उसकी वजह से टूट गया। तो जब टूट गया तो सर्किट ब्रेक हो गया, लाइट चली गई अपने यहाँ। तो फिर मैंने दूसरा वायर लेके उसको जोड़ के बना दिया और लगा दिया, लाइट आने लगी। अगर फ्यूज़ ना लगा होता हमारे घर के अंदर तो ज़्यादा करंट आने की वजह से क्या होता, जो अप्लायंसेज है वो जल सकते थे। ज़्यादा करंट आ गया, ज़्यादा करंट फ्रिज में चला गया, एसी में चला गया, बल्ब में चला गया, फैन में चला गया, तो वो जल जाते। तो उसके लिए चलो फ्यूज़ ही टूटा हमारा, उसको तो हमने तुरंत तार लगा के जोड़ लिया, तो ये फ़ायदा रहता है। A fuse is thus a safety device which prevents damage to electrical circuit and possible fires. तो फ्यूज़ क्या एक सेफ्टी डिवाइस है जो कि इलेक्ट्रिक सर्किट को डैमेज होने से बचाता है। भाई घर के अंदर आपकी वायरिंग है, ज़्यादा करंट आया, वायरिंग ही जल गई, अब ले वायरिंग बदलवाओ, तो फ्यूज़ लगा दिया तो उससे बच जाओगे। अगर ज़्यादा करंट आएगा तो फ्यूज़ ही उड़ जाएगा, वही फ्यूज़ के अंदर जो वायर लगा होता है वही जल जाएगा। तो वायरिंग वाला जो तार है जो आपके घर के अंदर पूरा लगा हुआ है वो जल जाएगा, तो आग लग सकती है और आग लग जाती है। इससे बचने के लिए भैया फ्यूज़ लगा दो, वो ज़्यादा आसान है। तो फ्यूज़ जो है अलग अलग तरीके के आते हैं, अलग अलग पर्पज़ के लिए यूज़ होते हैं। Figure 10.14 shows fuse used in our homes, जो मैंने आपको दिखाया था वो फ्यूज़ हमारे घरों के अंदर यूज़ होता है। वहीं जो फिगर 10.15 है वो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस के अंदर इस तरह का फ्यूज़ यूज़ होता है। ये आप यहाँ देख सकते हो, ये तो हमारे घरों के अंदर यूज़ होता है। और ये वाले जो फ्यूज़ हैं ये इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस के अंदर यूज़ होते हैं। इसमें भी आप देख सकते हो यहाँ पर ये ऐसे पतला सा वायर होता है, इसी के थ्रू करंट फ्लो होता है। अगर ज़्यादा करंट फ्लो होगा तो ही टूट जाएगा, टूट जाएगा, सर्किट ब्रेक हो गया, करंट फ्लो होना बंद हो गया। तो इससे आपके जो डिवाइस है वो पूरा बचा रहता है। अब यहाँ पर क्वेश्चन दिया है, never try to investigate an electric fuse connected to main circuit on your own. तो electric fuse वगैरह जो मेन से कनेक्टेड है, यानी मेन जो बिजली की आपकी सप्लाई आती है वहाँ से जो कनेक्टेड है, उसमें कोई इन्वेस्टिगेट ना करने लगना, चले देखें, निकाल के देखें। इसीलिए मैं आपको निकाल के नहीं दिखा रहा हूँ, हमारे घर के अंदर लगा हुआ है, मैंने एक बार सोचा निकाल के दिखा दूँ, लेकिन कुछ लोग होते हैं चलो हम भी निकाल के देख लेते हैं, तो फिर ये होगा कि आपने ऐसी चीज़ क्यों बताई जिससे बच्चों ने कॉपी किया, तो इसीलिए मैं आपको नहीं दिखा रहा हूँ। आपके घर में लगा है, दूर से देख लेना। लेकिन हाँ, आप इलेक्ट्रिक रिपेयर शॉप पे जा सकते हो, वहाँ कंपेयर कर सकते हो, वहाँ पर वो कनेक्टेड नहीं रहता, तो कौन सा जला हुआ फ्यूज़ है और कौन सा नया वाला है वो देख के आप आइडिया लगा सकते हो। अब ये तो हमने देख लिया कि अगर ज़रूरत से ज़्यादा, जितना हमारी सेफ लिमिट है उससे ज़्यादा करंट आएगा तो हमारा जो सर्किट है वो जल सकता है, हमारे जो अप्लाइंसेज है वो जल सकते हैं, इसके लिए हम फ्यूज़ लगाते हैं। लेकिन सवाल ये है कि ज़्यादा करंट आ कैसे सकता है। One reason for excessive current in the electrical circuit is the direct touching of wire. ऐसा हो सकता है जो वायर है वो आपस में टच करने लगे डायरेक्ट, यानी उसके ऊपर कवरिंग होती है ना, तो ऊपर अच्छे से कवर चढ़ा हुआ है तब तो टच करेंगे, प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन मान लो जैसे कटा हो और फिर वो टच कर जाए तो ज़्यादा करंट फ्लो हो सकता है। This may happen if the insulation of the wire has come off due to wear and tear. तो यही बात यहाँ पर कह रहा है, जो इंसुलेशन होता है वायर के ऊपर जो कवर होता है वो वियर एंड टीयर मतलब घिस गया, कट गया, उसकी वजह से उसका इंसुलेशन कहीं से उखड़ गया। अब इस तरह से दो वायर खुले हुए आपस में टच करेंगे तो ज़्यादा करंट फ्लो हो जाएगा, तो इसकी वजह से शॉर्ट सर्किट हो जाता है। शॉर्ट सर्किट क्या है थोड़ा सा मैं आपको समझा देता हूँ, वैसे डिटेल आपको नहीं पढ़नी, डिटेल आपको हायर क्लासेस में बताई जाएगी, लेकिन एक थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ। अब जैसे मान लो ये हमारा सेल लगा हुआ है और ये हमारा बल्ब लगा हुआ है। अब इसको मैंने स्विच नहीं लगाई, डायरेक्ट ही कनेक्ट हो गया, स्विच भी लगा सकते हो। वैसे यहाँ पर जो मैं समझाना चाहता हूँ उसमें स्विच का इतना इंपॉर्टेंस नहीं है। अब देखो करंट फ्लो हो रहा है, बल्ब जलता रहेगा। अगर हम ऐसा करें कि एक वायर हमने लिया और यहाँ से इसको ऐसे जोड़ दिया तो होगा क्या, यहाँ से इस पॉजिटिव टर्मिनल से करंट निकला, मस्त ऐसे जाएगा, जाना तो उसको बल्ब की तरफ था, बल्ब से हो के फिर वापस आ जाता, इस तरह से घूमता रहता। अब यहाँ पर बीच में आपने वायर लगा दिया तो इसकी वजह से होगा ये कि करंट कहेगा कि अरे भैया हम बल्ब के पास होके क्यों घूम के जाएं, क्योंकि बल्ब के अंदर फिलामेंट लगा है, वहां से करंट फ्लो होना मुश्किल होता है, इसी वजह से वो तो गर्म हो जाता है। तो करंट को एक आसान रास्ता दिखेगा ये वाला, कहेगा हम यहीं से घूम आते हैं। अब जैसे मान लो एक दो रोड है, एक रोड पे आप जान रहे हो भीड़ भाड़ होगी, जाम लगा होगा, गड्ढे हैं, दूसरा बहुत अच्छी रोड है, सन्नाटा मिलेगा, तो आप कहोगे ये अच्छी वाली रोड पे चला जाए, सन्नाटे वाले पे, उधर वाले पे क्यों जाए। तो करंट भी यही काम करेगा, वो इधर ही से होके ऐसे वापस आ जाएगा। अब इसको कहीं रुकावट नहीं हुई तो बड़ा तेजी से भागता रहेगा, बहुत ज़्यादा करंट फ्लो होने लगेगा कि नहीं। बल्ब से जब होके आ रहा था थोड़ा रुकावट हो रही थी, इतना आसान नहीं था फ्लो होना, तो ज़्यादा करंट नहीं फ्लो हो पा रहा था एक बार में। लेकिन अब तो बिल्कुल कोई रोकी टोक नहीं है, मस्त आराम से दौड़े जा रहा है, दौड़े जा रहा है, तो ज़्यादा करंट फ्लो हो जाएगा। तो ये जो हमने वायर इस तरह से लगा दिया कि यहाँ इस वायर का ये हिस्सा और ये वायर का हिस्सा, ये हिस्सा हमने कनेक्ट कर दिया, इसी को कहते हैं शॉर्ट सर्किट कर देना।
इसकी वजह से ज़्यादा करंट हो जाता है और ज़्यादा करंट होने की वजह से सर्किट जल जाता है, आग लग जाती है। तो ये तो मैंने एक केस बता दिया। ऐसा हो सकता है मान लो एक वायर ऐसे जा रहा है, दूसरा वायर ऐसे बगल से जा रहा है, यहाँ बीच में कहीं दोनों तार थोड़े से कट गए, जुड़ गए, तो करंट क्या करेगा, इधर से होके इधर से वापस आने लगेगा, ये नया कनेक्शन बना लेगा और यहाँ ज़्यादा करंट फ्लो होने लगेगा। ठीक है, ये एक्स्ट्रा चीज़ें मैंने बता दी जस्ट इन केस अगर आप ये सोच रहे हो कि शॉर्ट सर्किट क्या होता है तो उसलिए। बाकी सिंपल सा आप ये याद रखना कि इलेक्ट्रिक सर्किट के अंदर एक्सेसिव करंट यानी जो ज़रूरत से ज़्यादा जो करंट है वो कैसे आ जाता है, उसके आने का तरीका ये है कि जो वायर है वो डायरेक्ट एक दूसरे को टच करने लगे, यानी उनका इंसुलेशन जो है वो कट गया, फट गया, इस वजह से वो डायरेक्ट दोनों कॉन्टैक्ट में आ गया, तो इसी को हम शॉर्ट सर्किट कहते हैं। एक और रीज़न है ज़्यादा करंट का, can be connection of many devices to a single socket. एक ही सॉकेट से बहुत ज़्यादा चीज़ें आपने कनेक्ट कर ली, एक ही सॉकेट है, एक ही बोर्ड लगा हुआ है, वहीं से अपना पीसी भी कनेक्ट कर दिया, मोबाइल भी चार्जिंग में लगाए हैं, एक क्या दो चार ठो मोबाइल लगा हुआ है, फिर कुछ और लगा दिए उसके अंदर, तो सबको करंट चाहिए होगा कि नहीं? तो कहेगा हमको भी करंट चाहिए, हमको भी करंट चाहिए, तो ज़्यादा करंट उसके अंदर फ्लो होगा, तो इस तरह से एक्सेसिव करंट फ्लो हो सकता है। क्योंकि हो क्या रहा है यहाँ पर, this causes overload in the circuit, circuit में ओवरलोड हो गया। भाई आपके घर के अंदर अलग अलग जगह पर अलग अलग बोर्ड लगे हैं, भाई आप एक आदमी वहाँ मोबाइल चार्ज कर लो, एक वहाँ चार्ज कर लो, अच्छा मोबाइल से तो इतना फर्क नहीं पड़ता, मोबाइल तो कम इस्तेमाल करता है, लेकिन हैवी चीज़ें आप ढेर सारी एक ही जगह पर कनेक्ट कर दोगे, एक ही बोर्ड में कनेक्टर लगा लगा के इधर से ऊपर नीचे सब जगह कनेक्ट कर दिया, तो ओवरलोड हो जाएगा, ज़रूरत से ज़्यादा लोड बढ़ जाएगा, यानी करंट की जो रिक्वायरमेंट है, जो ज़रूरत है वो बढ़ जाएगी, तो वो करंट ज़्यादा जाने लगेगा वहाँ पर। आपने रिपोर्ट पढ़ी होगी न्यूज़पेपर वगैरह के अंदर कि शॉर्ट सर्किट या ओवरलोड की वजह से आग लग गई। शॉर्ट सर्किट से अक्सर सुनाई पड़ता है कि भैया शॉर्ट सर्किट हो गया। शॉर्ट सर्किट कैसे हो गया? अब जैसे वायरिंग के जो वायर होते हैं वो हमारे दीवार के अंदर अंदर हम पूरा कनेक्शन होता है, तो वो काफ़ी पुराने हो गए, तो हो सकता है उनका जो इंसुलेशन है वो ब्रेक कर गया, टीयर कर गया, तो ढेर सारे तार वहाँ से जा रहे होते हैं, टच कर गए एक दूसरे के साथ, हो गया शॉर्ट सर्किट। शॉर्ट सर्किट हो गया, ज़्यादा करंट हो गया तो वायर जल गया, जल गया तो पूरा वायर का पूरा कनेक्शन ही है, सब जगह आग पकड़ ली, तो इस तरह से हो जाता है। इसीलिए जो वायर वगैरह है ना, अच्छी कंपनी का यूज़ करना चाहिए और जिस हिसाब से करंट फ्लो होना है उस हिसाब से यूज़ करना चाहिए। पता लगा पैसा बचाने के लिए पतला सा तार लगा दिए, घटिया कंपनी का लगा दिए, अब वो जल गया, शॉर्ट सर्किट हो गया, आग लग गई घर में। ठीक है, तो ये चीज़ें देखी जाती है। आपको ये चीज़ें इसीलिए पढ़ाई जा रही है ताकि आपको बेसिक चीज़ें पता हों कि हाँ शॉर्ट सर्किट कैसे हो जाता है, कैसे बचा जा सकता है। कैसे बच सकते हैं भाई, फ्यूज़ लगा दो कि अगर ज़्यादा करंट आएगा भी तो पहले फ्यूज़ उड़ जाएगा। अब जो फ्यूज़ हमने देखा उसके अंदर प्रॉब्लम क्या थी, उसका वायर जल जाता था, जल के पिघल के टूट जाता था, फिर हमको दूसरा वायर उसके अंदर लगाना पड़ता था। ये झंझट का काम था कि नहीं, हर कोई कर भी नहीं सकता। जैसे कि अब मुझे नॉलेज थी, मैंने तो कुछ जोड़ लिया, वरना आपको इलेक्ट्रीशियन बुलाना पड़ेगा। तो कुछ ऐसा सिस्टम होना चाहिए जिससे इस झंझट से भी आसानी मिल जाए।
तो हाँ, ऐसी चीज़ आती है। आज के टाइम हम मिनिएचर सर्किट ब्रेकर्स का यूज़ करते हैं, इसको शॉर्ट में एमसीबीज कहते हैं, घर के अंदर लगी होती है, इस तरह आपने देखा होगा, ऐसे स्विच टाइप की इसमें होती है। तो फ्यूज़ की जगह आजकल इसका इस्तेमाल हो रहा है, हमारे घर में भी लगा हुआ है, लेकिन फ्यूज़ भी लगा हुआ है। अब ये क्या होते हैं, एमसीबीज होते क्या हैं? ये स्विचेस होती हैं जो ऑटोमेटिकली टर्न ऑफ हो जाती हैं when current in the circuit exceeds the safe limit. यानी इसके अंदर ऐसी सेटिंग होती है कि भैया इतना करंट फ्लो होगा तब तो ठीक है, अगर इससे ज़्यादा करंट फ्लो होगा तो ऑटोमेटिकली अपने आप ही स्विच ऑफ हो जाएगा। तो ऐसे इस तरह से रहता है, इसकी स्विच ऐसे ऊपर की तरफ होती है, ज़्यादा करंट आया तो खट से ही नीचे हो जाता है, नीचे हो गया यानी ऑफ हो गया, सर्किट ब्रेक हो गया, सारा जो, जो चीज़ें इससे कनेक्ट होंगी वो बंद हो जाएंगी, काम नहीं करेंगी। You turn them on and the circuit is once again complete. अब इसको सही करने के लिए आपको ज़्यादा झंझट करने की ज़रूरत नहीं है, आप भी कर सकते हो, बस इस स्विच को ऊपर उठा दो, ऑन कर दो, फिर से चलने लगेगा सब। Look for I S I mark on the M C Bs also. तो एम सी बी भी लेना है तो I S I mark देख के लेना है कि देखो यहाँ से यहाँ पर लगा हुआ है तो ये देख के आपको लेना है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया है, देख लेते हैं। Always use proper fuses which have been specified for particular applications carrying I S I mark. Never use just any wire और strip of metal in place of fuse. अच्छा, कुछ लोग गलती क्या करते हैं, देखो पहली चीज़ क्या कह रहा है कि जो फ्यूज़ आप लेने जा रहे हो, फ्यूज़ अलग-अलग टाइप का आता है, आपको बताना होगा कि भाई हमारे घर में यूज़ करना है, घर के लिए इस्तेमाल में चाहिए, इतना लोड है, जैसे बहुत बड़ा घर है, बहुत ज़्यादा चीज़ें लगी हुई हैं, तो उसके हिसाब से फ्यूज़ आता है। तो कैसा आपके रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से आपको बताना पड़ेगा, या आप इलेक्ट्रीशियन से कह दोगे तो वो देख के आपका फ्यूज़ ले आएगा। ठीक है, किस एप्लीकेशन के लिए, किस काम के लिए इस्तेमाल होना है उस हिसाब से फ्यूज़ लिया जाता है, और उसमें भी I S I mark आपको देखना है। दूसरी चीज़, जैसे फ्यूज़ जल जाता है तो अक्सर क्या करते हैं, कहीं से भी वायर काट के जोड़ के लगा दिए, तो ऐसा नहीं करना है। कोई भी वायर, कोई भी स्ट्रिप ऑफ मेटल फ्यूज़ की जगह नहीं लगाना है, क्योंकि वो जो फ्यूज़ के अंदर वायर बना लगाया गया है उस वायर का काम ही ये है कि ज़रूरत से ज़्यादा करंट आए तो वो जल जाए। अब आपने अपने से दिमाग लगाया, कुछ ऐसे ही दूसरे तार का काट के लगा दिया, तो क्या होगा? अब आपने कोई हिसाब किताब तो लगाया नहीं था, आपको खुद ही नहीं पता कि कितना करंट इसके अंदर आना चाहिए कितना नहीं आना चाहिए। पता लगा फ्यूज़ के अंदर आपने मोटा तार लगा दिया, ऐसा तार लगा दिया, वो ब्रेक ही नहीं हुआ, आपका सर्किट पूरा जल गया, घर में आग लग गई, वो फ्यूज़ ही नहीं जला। ठीक है, तो फ्यूज़ के अंदर जो वायर लगाया जाता है वो स्पेशल तरीके का वायर होता है, वो उसी काम के लिए होता है। तो बेसिकली हमने तीन तरीके के वायर देखे हैं। एक वायर वो जिसका काम क्या है, करंट फ्लो कराना, तो उसको उस मटेरियल से बनाया जाएगा जिसके थ्रू करंट आसानी से फ्लो हो सके। फिर जिसकी जितनी ज़रूरत है उसी हिसाब से उसकी मोटाई होगी। आपने देखा होगा जैसे आपका मोबाइल चार्जर है या छोटी मोटी जो चीज़ें हैं उसके अंदर कितना पतला वायर यूज़ होता है। वहीं आप एसी का वायर देख लो, फ्रिज का, वॉशिंग मशीन का कितना मोटा सा होता है ना। इसलिए क्योंकि आपके एसी को ज़्यादा करंट की ज़रूरत है, तो ज़्यादा करंट फ्लो होगा तो वायर गर्म हो सकता है, इसलिए वायर मोटा होता है। क्योंकि मैंने आपको बताया था वायर जितना पतला होगा उतना ही ज़्यादा वो हीट होगा, पतला रास्ता गुस्सा आएगा, गर्म हो जाएगा, याद आया कि नहीं? तो वायर जितना पतला होगा उतना ज़्यादा वो हीट करेगा, तो पतले वायर से ज़्यादा करंट पास नहीं करा सकते। इसीलिए जो हैवी अप्लायंसेज होते हैं उसके अंदर मोटे तार का यूज़ होता है।
ठीक है, तो एक तरीके का वायर वो जिससे हमको करंट फ्लो कराना है, तो वैसा मटेरियल, वैसी थिकनेस, वैसी लेंथ हम चूज़ कर लेंगे। दूसरे तरीके का वायर हमने देखा था जिसका काम हमको हीट और लाइट की ज़रूरत थी, यानी जैसे हीटर वगैरह के अंदर यूज़ करना है, तो वो ऐसा वायर हमको लेना पड़ेगा, ऐसे मटेरियल का होना चाहिए जिसके थ्रू करंट आसानी से फ्लो ना हो सके। मुश्किल से फ्लो होगा तो गुस्से में लाल हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। अच्छा, वो गर्म हो जाएगा तो गर्म होकर ब्रेक भी तो हो सकता है, जैसे कि हमारा ये फ्यूज़ वाला। तो वो जो एलिमेंट के अंदर यूज़ होता है, जो हीटिंग अप्लायंसेस के अंदर यूज़ होता है, हीटर हो गया, ब्लोअर हो गया, गीज़र हो गया, इसके अंदर जो वायर यूज़ होगा वो ऐसा होना चाहिए कि वो गर्म तो हो जाए, गर्म होकर लाल तो हो जाए, लेकिन आसानी से टूटे ना, क्योंकि टूट जाएगा तो सर्किट ब्रेक हो जाएगा, कहानी खत्म हो जाएगी। और ये तीसरे तरीके का वायर, ये क्या है, अगर ज़रूरत से ज़्यादा करंट फ्लो हो तो ये टूट जाए, क्योंकि हम इसको तोड़ना ही चाह रहे हैं कि सर्किट ब्रेक हो जाए ताकि हमारी और दूसरी चीज़ें ना जलें। तो देख रहे हो, अलग अलग जैसी जैसी ज़रूरत है उसी हिसाब से हमने वायर बनाया, उसी तरीके से मटेरियल हमने लिया, उसी हिसाब से हमने थिकनेस और लेंथ ली। ठीक है, तो बहुत डिटेल में इसके बारे में बात नहीं की गई है, वरना आपको और अच्छे से मैं डिटेल में समझाता, लेकिन जितना मैंने आपको बता दिया वो इनफ है। जितनी चीज़ें यहाँ लिखी हैं बस आपको उतनी ही चीज़ें याद रखनी है। We observe the heating effect of electric current and learn how we use it to our advantage. तो यहाँ पर electric current का हीटिंग इफेक्ट हमने देख लिया और ये भी देख लिया कि कैसे उससे हम फ़ायदा उठा सकते हैं। भाई इसी हीटिंग इफेक्ट की वजह से तो गर्म होने वाली चीज़ें हम बना पा रहे हैं, हीटर, गीज़र, हेयर ड्रायर और दुनिया भर की जो चीज़ें गर्म हो रही हैं वो इसी वजह से तो हमारे काम के आ रही हैं। तो देखो हमने इससे फ़ायदा उठाया कि नहीं। दूसरा, फ्यूज़ जो बनाते हैं, अगर वो हीट ना होता, गर्म होकर ना टूटता तो फ्यूज़ ही ना हम बना पाते। ठीक है, तो देखो इससे हमने फ़ायदा उठा लिया। Does the electric current have other effects also? तो क्या electric current का और भी इफेक्ट्स हैं? तो हाँ, बहुत सारे इफेक्ट हैं। अब एक और तरीके के जो इफेक्ट है वो नेक्स्ट Topic में अंदर हम देखेंगे। ठीक है, तो वो अगली वीडियो के अंदर आएगा। इस वीडियो में हम यहीं तक रखते हैं।
class 7 की और भी वीडियोस देखनी है तो इस तरह से आपकी वीडियो चल रही होगी। पहले वीडियो को लाइक कर लो, चैनल को Subscribe कर लो, मोर पे क्लिक करना है, फिर से मोर पे क्लिक करोगे तो डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा, यहाँ आपको WhatsApp Channel का लिंक मिल जाएगा, तो इससे आप मेरे WhatsApp Channel से ज्वाइन हो सकते हो। Don't worry, आपका नाम और फोन नंबर किसी को विजिबल नहीं होगा। WhatsApp Channel पे नई वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहेंगी। फिर Exercise और Try these के solution देखने तो मेरी Website है ई स्टडी वाला डॉट कॉम, उसका लिंक भी है, वहाँ से आप विजिट कर सकते हो। और नीचे आओगे तो class 7 मैथ्स की चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट का लिंक आपको मिल जाएगा। जिस चैप्टर की वीडियो देखनी है उसके नीचे दिए हुए लिंक पर क्लिक करोगे तो चैप्टर की प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगी। इसी तरह और भी सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट का लिंक आपको मिल जाएगा।